हालो इस्टूडट्ट आज अपने वाले हैं क्लास 12th NCRD physics के अंदर पार्ट 2nd के अंदर टोपिक है रिफ्रेक्टिंग टेलिस्कोप रिफ्रेक्टिंग टेलिस्कोप में क्या होता है अपने पास टू लेंसे होगे अब्जेक्टिव लेंस और आई लेंस अब्जेक्टिव लेंस जो होगा उसका जो फोकल लेंथ होगा वह ज्यादा होगा साइज लार्ज होगा आई लेंस है उ तो उसका जो object distance होगा, वो क्या होगा, infinity होगा, और अगर convex lens के सामने कोई object infinity पे है, तो उसकी image बनेगी principal focus पे, तो focal length और image distance क्या होगा, equal होगा, तो अपन diagram में देख पा रहे हैं यहाँ पे, अगर object infinity पे है, यहाँ पे अपने पास, तो उसकी जो image बनेगी, वो principal focus पे बनेगी, student यह principal focus ही है, अगर यह raise एक्दम पैडलर हो जाएगी, तो यह जो converging point है, यह उपर shift हो जाएगा, तो यह raise यहाँ पे converge होगी, इस point पे, यह principal focus है, और यहाँ से लेके यहाँ तक की जो distance होगी, उसको बलता है focal length, और यहाँ पे image distance और focal length क्या होगा, इक्वल होगे, lens formula से आप find कर सकते हूँ, अगर object distance infinity है, तो focal length और image distance क्या होगा, इक्वल होगा, तो f note का मतलब है focal length of objective lens, v note का मतलब है image distance of objective lens, यहाँ पे f e का मतलब है focal length of eye lens, और u e का मतलब है object distance for eye lens, अब strength जो पहले जो image बनेगी, वो यहाँ पे बनेगी, उसकी height अपने h ले ली, अब h यह जो image है, इस eye lens के लिए क्या जाएगा, object हो जाएगा, अब आपको diagram कैसे draw करना है, objective lens थोड़ा large बनाना है, और eye lens छोटा बनाना है, small बनाना है, यह ray आपको थोड़ा सा alpha angle कम लेना है, less लेना है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा ले लोगे तो यह ray निच्चे से जाएगी, और यहां फिर reflection होगा ही नहीं, तो बच्चो ज्यान में यह रखना है, आपको यह alpha की value कम लेना है, पहले optical center से pass करो ray, अगर optical center से pass करेंगे, तो reflection होगा ही नहीं, as it is, सीधी की सीधी से ले जाएगी, उसके बाद आप यह ray यहां से पहले मत बनाओ, अगर आप यह conversion यहां पर करवा रहे हो, और अगर आप यह ray यहां पर converge करवाते हो, तो image proper नहीं बनेगी, तो आप पहले यह वाली ray draw करो यहां से, यहां से लेके जाओ, फिर आपको अगर यहां पर image बन रही है, तो यह जो final image है, यह proper बन जाएगी, लेकिन अगर किसी बच्चे ने, यहां पर यह ray गलत बना दी, अगर आपने यह ray यहां से converge नहीं करवाई, यहां पर converge करवाते हो, तो यहां पर image कैसे बनाओगे आप इदर, तो student इस बात का ध्यान रखना है, आपको यह वाली ray, पहले तो optical center से पास करो, उसके बाद alpha angle आपको कम लेना है, लेस लेना है, object वला angle है, उसके बाद, यहां पर rays आपको converge गरवानी है, तो आप यहां से start गरो पहले, अगर आप यहां से start करते हो, तो आप यहां से इसको पीछे बनाके लेके जाओ अब यह थोड़ा सा यहां पे रिफ्रेक्शन होगा यह और यह बिल्कुल स्टेट नहीं है बच्चो यहां पे इंसिडेंट हुई ओष्ण हो गया इसको दो इसको आप अपनाधे मालत अपनाध्य समर्ट यहां प्लस यह लग सकते हुआ फεी स्टीब devam aus cannot overlap डिसमें स्ट्रीव एफ्टाइब यह लबिक विया और बीकात भी नोड प्लस यह रिख सकते लोग कि दोनों सेम है और यूई यहां पर मैसा पोजिटिव लेना है क्योंकि अगर नेगेटिव ले लोगे तो लेंथ डिक्रीज जाए कम हो जाए कि अब अब अच्छा आपको ध्यान यह रखना है इसमें कि इसका मैगनिफिकेशन कैसे फाइंड करेंगे कि मैगनिफिकेशन कि और रिफ्रैक्टिंग कि टैलेस्कोब अब अब अच्छो इसमें इंपोर्टेंट टर्म यह है कि आपको यह उप्टिकल सेंटर से जो रे बनानी है यह एलफा एंगल कम लेना है ताकि यह प्रॉपरी से इंसर्ट हो जाए रिफ्रेक्ट हो जाए और अगर आपने अलफा एंगल ज्यादे लिए तो लेंस के नीच आगे का जो टोपिक है वो पढ़ेंगे अपन मैंगनिफिकेशन ओफ रिफ्रेक्टिंग टेलिस्कोप तो वच्चो अपन को करना किया है इसमें इसम एकवल टू एंगल फॉर्म बैर कि अनल इमेज ऑन आइपउन एंगल फॉर्म वाय ऑब्जेक्ट 10 बीटा अपॉन टैनलफा इसको एगूलर मैंगनिफिकेशन महीं मोलता है कि इसको एंगूलर मैंगनिफिकेशन ही बोलता है मेबन होनों मैगनिफाइंग इसको मैटनीफाइंग पावर कॉ Ela को प्रेट क्षेंग यहां पे देखो बीटा कौन सा एंगल है फाइनल इमेज बाला जो एंगल बन रहा है ओन आई उसको बीटा बोलेंगे तो यहां पर बीटा के सामने वाला जो साइड हो किया है परपेंडिकुलर एच और इसको जो बेस होगा वह क्या होगा ऑफ अब देखो यहां पर टेन मीटा की विलिए यहां पर एच भानी है वैसे अपने को एच डेस कंसिडर करना चीज़ी था लेकिन अपने अबजक्ट हाइट यहां पर देखी नहीं है तो इमेज आइट अपने एचली है यहां पर है एच अपन और इसका बेस के अब चोई इदर एफी कि सीम एटन अलफा एंगल फॉर्म बाइब औब्जेक्ट तो टैनल फाइद यह अगर 30 डिग्री तो यह भी 30 डिग्री होगा तो इसके सामने वाली साइड क्या होगी एच और इसका बेस यह होगा बचोई दर इसका बेस है और यह मानलों बी है तो इसका बेस क्या हो जाएगा ओए और परफेंडिवर जाएगा एबी तो एबी अपॉन है ओए यह आंसर आएगा बच्चोई है एच अपॉन एफ नॉट कि यहां पर अगर टैन बीटा अपन ट्रेंगल के कोडिंग देखें तो आंसर आएगा कि वेल्यव कितनी होच हो यहां पर आपके पास अजेच और एकिवाली होगी आपके पास एफ एफे अब इसके अंदर वेल्यु पॉट करता है तो आंसर कितना आएगा इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो बीटा आपन अल्फा तो यह अगर विटा और एल्फा स्मोल है तो य यह वेल्व बीटा के एकुल आजाएगी एलफा की के एकुल के आएगा एज अपन एफनॉट तो यह वेल्व पूट करते हैं अपने एम इक्वल टु अगर एलफा और बीटा वेरी स्मॉल एंगल है तो टैन बीटा एकुल टू बीटा एप्रोक्स इकुल हो सकता है टैन पूल टू आंजरा जाएगा एफनोट वाइफ एफ़ी तो यह काफी इंपोर्टेंट रिजल्ट आ गया नुमेरिकल के लिए और डेडिवेशन इसमें काफी बार यह तो बोड में वो कंपाउंड माइक्रोस्कोप हुचता है या फिर रिफ्रेक्टिंग टेलिसकोप माइक्रोस्कोप होता है वो स्मॉल अबजेक्ट को देखने के काम आता है और अबजेक्ट नियर होता है उसमें माइक्रोस्कोप में और जो टेलिसकोप होता है वो लार्ज अबजेक्ट को देखने काम आता है और अबजेक्ट दूर होता है माइक्रोस्कोप में लेंज बड़ा होता है और आइलेंस क्या होता हैं छोटा होता है तो इस तुंट यह काफी यूस्फिल टोपिक है काफी यूसफुल डेरिवर्शन है जिसको आप अच्छे से स्टडी कर सकते हैं इस वीडियो को सेल सब्सक्राइब लाइक जरूरू है थेंक्यू थेंक्स अलोग